जै मातादी। इससे पहले आप मारे चैनल पर देवी भागवत पुरान के महातम्प का अध्याय एक, दो और थीन सुन चुके हैं। आज सुनिए अध्याय चार और इसी के साथ ही देवी भागवत पुरान महातम्त समाप्त हो जाएगा। इसके बाद से प्रथम इसकंद प्रारंब होगा आज सुनिए देवी भागवत के महातमे प्रसंग में मुनिके शाप से रेवती नक्षत्र के पतन परवत से रेवती नाम की कन्या के प्रादर भाव रिशी प्रमुच के द्वारा उसके पालन तथा राजा दुर्दम के साथ उसके बिवहा की और रेवती नक्षत्र के पुनह इस्थापन की सुन्दर कथा राजा सुद्यम्न के इस्तरी बनने और श्रीमत देवी भागवत श्रवन के फल सुरोप सदा के लिए पुरुष बनकर राज लाब और परमपद प्राप्त करने की कथा सुनने के साथ ही श्र अब श्रीमत देवी भागवत का दूसरा महतमि सुनाने की भिक्रपा कीजिए इसकंद भगवान कहते हैं मित्रा वरुन से प्रकट होने वाले मुने अब ये कथा भी कहता हूँ सुनो जिसके एक अंश में भागवत की महिमा कही गई हो धर्म का विशिद वर्णन हो और गायत्री का प्रसंग आरंब करके उसका महत्व दर्शाया गया हो उसे भागवत कहते हैं भगवती जगदंबिक की आराधना करते हैं रित्वाक नाम के एक बड़े मुनी थे उनकी बुद्धी बड़ी विलक्षन थी उनके यहां समयानुसार पुत्रोट्सव हुआ रेवती का चौथा चरण गंडान्थ होता है उसी में उस बालक की उत्पत्ती हुई मुनी ने उस लड़के की जातकर्म आधी सभी क्रियाएं सविधी संपन की चूडा करन और उपनेन आधी संसकार भी संपन किये महात्मा रित्वाक के यहां जब से उस पुत्र का जनम हुआ तभी से रोग और शोक से चिंतित रहने लगे क्रोध और लोब उन्हें सदा घेरे रहते माता की भी वही स्थिती हो उसे निरंतर अनेक रोग सताने लगे वह उदास होकर सदा चिंता में डूबी रहती अब वह लड़का भी उद्धंड हो गया तब मुनी अत्यंत चिंतित होकर सोचने लगे कि ऐसा कौन सा कारण हो सकता है जिससे ये मेरा पुत्र महान दुस्ठ हो गया उस समय उस लड़के मुनी अत्यंत खिन होकर कहने लगे मनिश्यों को पुत्र ना हो ये अच्छा है कि तु दुराचारी पुत्र हो जाना किसी भी स्थिति में ठीक नहीं है क्योंकि दुस्ठ पुत्र पित्रों को स्वर्ग से नरक में ढकेल देता है वे जीवन परियन पिता को केबल दुख ही दुख देता है को पुत्र और पाप परायन संतान से पिता कभी सुखी नहीं हो सकते और ऐसे पुत्र जन्म को दिकार है उस पुत्र से तो ना मित्रों का उपकार होता है ना शत्रों का अपकार ही जगत में वे ही पुरुष बढ़ भागी हैं जिनके घर सुपुत्र होने का अवसर सुलब होता है सदाचारी पुत्र दूसरे का उपकार करता है माता पिता को सुखी बनाए रखता है और दुराचारी पुत्र से तो संपोन कुल ही नष्ठ हो जाता है जगत में अपकीरती होती इस लोग और पड़लोग में दुख सहने पड़ते और अंत में नरक की या चले गए और उनसे पूछने लगे कि भगवन आप जोति शास्त्र के आचार है मेरे पुत्र के दुराचारी होने का क्या कारण है यह मैं आप से पूछना चाहता हूं बताने के करपा करे मैंने गुरु की सेवा में ततपर रहकर विधी पूर्वप वेदा ध्यान किया ब्र पुत्र प्राप्ति के लिए शास्त्रा ग्यानुसार गर्भाधान किया मुने फिर भी माता थ्वा पिता किसके दोश से मुझे यह ऐसा दुराचारी पुत्र प्राप्त हो गया यह दुखदाई पुत्र परिवार में बड़ी यह शांति फिला रहा है रिशी मुनी की बात स सुनकर जोति शास्त्र के परागामी मुनिवर गर्ग जी सभी कारणों पर विचार करके कहने लगे मुने पुत्र के दुश्चरित होने में न तुम कारण हो और न माता या फिर कुल ही है रेवती का अंतिम चरण गंडांत होता है यही कारण है क्योंकि मुने वही निंदित बेला तुमारे इस पुत्र के जन्म समय बीत रही थी इसलिए तुम्हें दुखी करना इसका सभाव बन गया दूसरा कोई भी कारण नहीं है हे ब्रहमन तुम उस दुख को दूर करने के लिए जगत जन्नी भगवती दुर्गा की आराधना करो यत्न पूर्वक सुपूजि था उधर सब के नेत्र लगे हुए थे इतने में ही मुनि के शाप से रेवती नक्षत्र आकाश से तूटकर कुमुदगरी पर आ पड़ी रेवती के गिरने से वह परवत रैव तक नाम से प्रसिद्ध हो गया तब से उस परवत की शोभा और भी अधिक बढ़ गई यो रेवती नक्षत्र का जो तेज परवत पर पड़ा उससे कन्या उत्पन हो गई जगत में अनुपम सुन्दरी होकर वे दूसरी लक्षमी की तरह शोभा पाने लगी रेवती के तेज से प्रकट होने वाली उस कन्या पर प्रमुच रिशी की द्रस्टी पड़ गई उसे करने लगे जब कुछ समय बाद वे सुन्दरी कन्या युवती हो गई तब उसे देखकर कौन इसके योगी वर होगा ऐसा करके मुनी विचार करने लगे बहुत सोचने विचारने पर उस कन्या के अनुरूप वर पाने में उन्हें सफलता नहीं मिल सकी तब वे अगनी शाला प्रेभाशी और युद्ध में पीछे ना हटने वाले राजा दुर्दम इसके पती होंगे अगनी देव की यह बात सुनकर मुनी के मन में बरसनिता चा गई उसी समय सयोगवश राजा दुर्दम शिकार खेलने के बहाने प्रमुच रिशी के आश्रम में आ गई वे बड़ बुद्धिमान, बलवान और शक्तिशाली थे उनके पिता का नाम विक्रमशील और माता का नाम कालिंदी था प्रिवरत के वंश में उनकी उत्पत्ती हुई थी जब राजा आश्रम के भीतर गए तब उन्हें मुनी दिखाई नहीं पड़े इसलिए उन्होंने उस कन्या र पर शक्रशन करना चाहता हूं तब कन्या बोली महराज मुनी वर्तो अभी अभी निकलकर अगनी शाला में गए हैं कन्या की बात सुनकर राजा दुर्दम अगनी शाला के द्वार पर पहुँच गए वे राजोचित वेशपूसा में थे नम्रता से उनका मस्तक जुका अथा उन पर मुनी की द्रस्टी पड़ी तब राजा ने मुनी को प्रणाम किया और मुनी अपने शिष्ट से कहने लगे कि गौतम अर्ग उपसित करो ये राजा अर्ग पाने के अधिकारी हैं क्योंकि बहुत दिनों के बाद इनका आगमन हुआ है और खास बात तो ये है क ये हमारे जामाता हैं अर्थात हमारे दामाद हैं ऐसा कहकर मुनी ने उन्हें अर्ग दिया और राजा ने भी उसे स्विकार कर लिया राजा दुर्दम अर्ग आधि के पश्चात आसन पर विराजवान थे मुनी ने प्रचुर आश्रवात देकर उन्हें संतुष्ट किया और कुशल छेम पूछी, कहने लगे कि राजन, तुम्हारी सेना, खजाना, मित्रमंडली, भृत्यवर्ग, मंत्रीवर्ग, देश, नगर और स्वेम आत्मा में किस सिप्रकार की कोई अशान्ती तो नहीं है न, तुम्हारी पत्नी की तो कुशल पूछनी ही नहीं है, क्योंकि वो तो मेरे यहां ही ठहरी है, इसी से मैंने उसका समचार नहीं पूछा, अन्य लोगों की कुशल कह सनाओ, तब राजन कहने लगे कि भगवन, आपकी किरपा से सब कुछ कुशल मंगल है, ब्रहमन पर मुझे ये बहुत आश्यर हो रहा है, कि आपने मुझे जामाता कहा, अ मेरी सुभद्रा आदी पत्नियां घर पर हैं, उन्हीं को मैं जानता हूँ, भगवन, रेवती के संबन में तो मुझे कुछ भी नहीं बता, रिशी बोले, राजन, अभी अभी तुमने जिसे प्रिये शब्द से संबोधित किया, वही तुम्हारी प्रियेसी पत्नी है, एक रिशे में आप मुझे पर अप्रसन मत होईए, तो रिशी बोले कि राजन, तुम बहुत ठीक कहते हो, तुम्हारे मन में कोई बुरा विचार नहीं था, किन्तो अगनी देव की प्रेणा से तुम्हें ऐसे शब्द का उच्चारन करना पड़ा, इस कन्या के पती कौन होंग तुमने उसे प्रेण शब्द से जो संबोधित किया था, उस विशे में तो कुछ विचार ही नहीं करना चाहिए, मुनी की ये बात सुनकर राजा मौन हो गए, अब मुनी उनके विवाह की विधी संपन करने की विवस्था करने लगे, पानी ग्रहन संसकार करने के प्रेयास में संगलग्न मौनी को देखकर उनकी कन्या उनसे कहने लगी कि पिताजी उची तो ये है कि आप मेरा विवाह रेवती नक्षतर में ही करने की करपा करें, रिशी बोले वत से अनेकों विवाहिक नक्षतर हैं, फिर रेवती में ही विवाह क्यों करें, रेवती तो इस समय न पूर्व समय की बात है रितवाग मुनी ने रेवती को नक्षत्र मंडल से नीचे गिरा दिया था अब वहाँ उसका इस्थान ही नहीं रहा फिर उसी नक्षत्र में विवाँ होने के लिए तुम क्यों अपनी प्रसनता प्रकट कर रही हो कन्या कहने लगी पिताजी क्या केवल रितवाग मुनी ने ही तपस्या की है मन वाणी अथवा कर्म से ऐसी तपस्या करने की क्या योगिता आप में नहीं पिताजी आप तो जगत की रचना करने में समर्थ हैं और मैं आपका तपोबल भी खूब जानती हूँ इसलिए आप रेवती को नक्षत्र मंडल में पुनह इस्थापित करके उसी नक्षत्र में मेरा विवाह कर दीजिए तब रिशी कहने लगे तुम्हारा कल्यान हो पुत्री तुम जैसा कहती हूँ वैसा ही होगा मैं तुम्हारे लिए आज ही रेवती नक्षत्र को सोम मार्ग में इस्थित करके उसी में तुम्हारा विवाह संसकार संपन्न करूँगा इसकंद जी कहते हैं हे अगस्त इस प्रकार कहकर मुनी ने अपनी तपस्या के प्रभाव से उसी समय रेवति को नक्षत्र मंडल में पुरुवत इस्थापित कर दिया फिर उसी नक्षत्र में ही विवाहिक विधी के अनुसार मुनी ने राजा दुर्दम को भैरेती नाम की कन्या सौपती विवाह कर देने के बाद मुनी ने राजा से कहा वीर तुम्हें क्या पाने की इच्छा है कहो उसे मैं पून करने को तयार हूँ राजा बोले मुनीवर मैं स्वायमभू मनु का वंशज हूँ आपकी कृप्रा से मुझे मनवंतर का अधिस्ठाता पुत्र प्राप्त हो यही मेरी इच्छा है मुनी ने कहा राजन अगर तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो भगवती जगदंबिका की आराधना करो तब मनवंतर का स्वामी पुत्र तुम्हे अवशी ही प्राप्त होगा श्रीमत देवी भागवत पुराण पांचवा पुराण है उसकी पांच आवरतियां श्रवन करने से तुम अपने मन के अनुसार पुत्र प्राप्त कर लोगे इस रिवती के गर्व से पाँचवा रैवत नामक मनु होगा उसे वेद की पूर्ण जानकारी रहेगी शास्र के सभी रहस उसे ग्यात रहेगे धर्म में उसकी निष्ठा रहेगी और वह युद्ध में कभी पराजित नहीं हो सकेगा मुनी के ऐसा कहने पर राजा ने उनके चरणों में मस्तक जुकाया और पत्नी को साथ लेकर वे अपने नगर को चले गए पिता पिता मह की राजगदी पर बैठ कर उन्होंने फिर शासन आरंब कर दिया राजा दुर्दम बड़े बुधिमान और धर्मात्मा थे वे उसी प्रकार प्रजा की रक्षा करते रहे जैसे औरस पुत्र की की जाती है एक समय की बात है महात्मा लोमशी राज भवन में बधारे राजा ने प्रणाम करके उनका स्वागत सतकार किया और हाथ जोड़कर कहने लगे कि मुने आप तो सर्व समर्थ है मुझे पुत्र पाने की इच्छा है अतह आप श्रीमत देवी भागवत नामक पुरान सुनाने की करपा कीजिए राजा की बात सुनकर लोमशी को बड़ा आनंद हुआ वे कहने लगे राजन तुम धन्य हो तब ही तो तुरिलोक जननी भगवती दुर्गा में तुम्हारी ऐसी भगती जागरेत हो गई है जो भगवती जगदंबी का देवता दानव और मनुश्यों की परम आराथ्या है उनमें जब तुम्हारी भगती हो गई तब फिर तुम्हारा कारिस सिद्धोने में भला क्या संदे है इसलिए राजन मैं तुम्हें श्रीमत देवी भगवत पुरान अवश्य ही सुनाऊंगा उसके श्रवण मात्र से कोई भी बदार्थ पाने की इच्छा शेस नहीं रह जाती ब्रहमन ऐसा केरकर लोमश्ची ने शुब मोर्थ में कथा आरंभ कर दी राजा दुर्दम सपतनीक बैठकर विधी पूर्वक कथा की पांच आवरित्या सुनते रहे कथा समाप्थ होने के दिन उन धर्मात्मा ने अत्यत आनंद के साथ पुरान और मुनी की पूजा की नर्वान मंत्र से हवन किया कुमारी कन्याय जिमाई गई वे सपतनीक ब्रहमन भोजन में सम्मेलित हुए और सबको दक्षना देकर संतुष्ट किया गया कुछ समय बीतने पर भगवती देवी की करपा से राणी को लोक का कल्यान करने वाला गर्भ ठहर गया गर्भ की अवधी पूर्ण होने पर ग्रहों के उत्तम योग में राणी ने पुत्र को जनम दिया उस समय संपूर्ण मंगल प्रदान करने वाला मुहुर्थ बीत रहा था पुत्र जनम की बात सुनकर राजा के मन में अपार हर्ष्ट शा गया उन्होंने इसनान किया स्वर्ण के कलश रखे गए और उनके जल से जात कर्मादी क्रियाएं सुचारों रूप से संपन की गई ब्रहमणों को दान दे कर संतुष्ट किया गया फिर समय पर यग्यों पवित हुआ और अंगो तो था उपांगो सहीद वेद पढ़ाने की राजा ने व्यवस्था कर दी फिर रैवत नाम से विख्यात वेबालक संपूर्ण क्रियाओं का परागामी धर्मात्मा धर्म का प्रवचन और अनुस्ठान करने वाला परम प्राक्रमी तथा अस्र वेताओं में सर्वस्थेष्ट निकला फिर ब्रह्मा जी ने रैवत को मनु की पद पर प्रतिष्थित कर दिया श्रीमान रैवत मनवंतर के स्वामी धर्म पूर्वक प्रत्वी पर शासन करने लगे इस प्रकार मेंने भगवती जगदंविका के और पुरान के महतमिका संशेप से वर्णन कर दिया उसे विस्तार पूर्वक कहने में तो कोई भी समर्थ नहीं हो सकता श्री सूत जी कहते हैं अगस्त जी ने श्रीमत देवी भागवत के महातम्य और विधी सुनने के बाद स्वामी कार्थिके जी की पूजा की और पुनह अपने आश्रम को लोटाए प्रहमडो तुम लोगों के समक्ष देव महाभाग सूत जी हम देवी भागवत के उत्तम महातम्य को तो सुन चुके अब पुरान श्रवन की विधी भी सुनना चाहते हैं तब सूत जी कहने लगे मुनिगणों विद्वान पुरुष को चाहिए कि सरुपर्थम जोतीशी को बुलाकर उससे मोर्थ पूछे जेस्ट म आरम करने से उत्तम फल की प्राप्ति होती है जिस नक्षत्र में ब्रिस्पति हो उससे चंद्रमा तक गिने क्रम्शा फल यह समझना चाहिए कि चार तक धर्म प्राप्ति फिर चार तक लक्षमी प्राप्ति इसके बाद एक नक्षत्र कथा में सिध्धी देने वाला फिर प पुराण श्रवन के आरेम में इस चकर पर अवश्यही विचार कर लेना चाहिए यह भगवान स्षेंका का गत् нашल है इसके शिवा अन्य महीनों में भी इसे सुना जा सकता है परंतु तब भी तिथी नक्षत्र और दिन के संबन में विचार करना परम अवश्चक है विवेक शील पुरुष का करता भी होता है कि विवह आदी यग्यों में जैसी सामगरी आवश्चक होती है वैसे ही सामगरी इस नवह यग मे के अतिरिक्त बैठ कर पाठ करें प्रत्यक दिशा में इस प्रकार संदेश भिजवाना चाहिए कि आप लोग यहां अवश्ची ही पधारिये श्रीमत देवी भागवत की कथा आरंब हो रही है सोरी गणे शिव शक्ति तथा विश्णू किनी भी देवताओं में भक्ति रख इच्छा से यहां अवश्ची ही पधारने की किरपा करें ब्रहमन आदी चारोवन इस्त्रियां आश्रमवासी चाहे सकाम हो या निश्काम सभी इस कथा रूपी अम्रत का पान करने के अथिकारी हैं अगर नौ दिनों ता कथा सुनने का अफकाश ना मिले तो इस पुन्निम बुहार कर कथा का स्थान सजाएं वहां की भूमी विस्त्रितों से गोबर से लीपना चाहें महां सुन्दर मंडब बनाएं केले के खंबे लगाये जाएं उपर चांदनी लगा दी जाएं धोजा और पताकाउं से मंडब की सजावट होनी चाहें कथा वाचक के लिए दिव चित आसनों की व्यवस्था हो सुन्दर ढंग से प्रवचन करने वाले इंद्री विजयी शास्त्र ज्यानी देवी के उपासक दयाशील निस्प्रह उदार और सत असत का ज्यान रखने वाले विद्वान पुरुष उत्तम वक्ता माने जाते हैं शुरोता वह उत्तम है जो ब्रह्म में आस्था रखता हो जिसकी देवताओं में भक्ती हो तथा जो कथा रूपी रसका पान करना चाहता हो साथी उदार निरलोभी और नप्त तथा हिंसादी से भी वर्जित हो पाखंड रचने वाला लोभी इस्त्री लंपट धर्मत्यजेई कटुभाशी और प्रोताओं को समझाने में ततपर रहने वाले एक प्रकांड विद्वान संदे निवारन करने के लिए सहयक रूप में कथा वाचक के साथ बठाए जाएं कथा आरंब होने के पहले ही दिन वक्ता और श्रोतागन शौर करा लें इसके बाद नियम पालन करने में लग जाएं शौच आदी से निवरित होकर अरुनोदय वेला में ही इस्नान कर लें संध्या तरपन आदी नित्यकर्म संशेप से करें श्रीमत देवी भागवत की कथा सुन्ने का अधिकारी बनने के लिए गौदान करना चाहिए श्रीमत देवी भागवत की पुस्तक सुन्दर अक्षर से संपन भगवती की वांगमी मूर्थी है संपुन उपचारों से इसकी पूजा परम आवशक है कथा की निर्विग्न समापती के लिए पांच ब्रहमनों को उनका पूजन करें वे ब्रहमन नर्वान मंत्र का जब और दुर्गा सत्षति का पाठ करें प्रदक्षिना और नमस कीजिए ब्रहमा विश्नु और शिव से सुपूजित होने वाली जगदंभी के आप मुझ पर प्रसन होए देवी मैं आपको नमस्कार करता हूं मुझे अभिलेशित वर देने की कृपा कीजिए इस प्रकार प्रार्थना करने के बाद मन को एकाग्र करके कथा सुने व्यास रूप हैं संपुन शास्त्रों और इतिहासों का रहस आपको ग्यात है मैं आपको नमस्कार करता हूं कथा रूपी चंद्रमा को उदय करके मेरे अंतहकरन की अंधिकार को दूर करने की करपा कीजिए नौ दिनों तक सभी नियम प्रथम दिन की तरह करने चाहिए ब्रहमनों को बिठा कर उनकी पूजा करने के बाद स्वयम बैठे धर्म अर्थ काम और मोक्ष चारों पुर्शार्थ प्राप्त करने के लिए खुब साब्धानी से कथा श्रवन करना चाहिए उस समय घर इस्त्री पुत्र और धन संबंदी चिंता बिलकुल ही दूर कर दे पंडिची स सुर्यदे से लेकर सुर्यास्त होने के कुछ समय पहले तक कथा बाचे दोपहर में केवल दो घड़ी विश्राम करना चाहिए लगु शंका और शौच पर नियंत्रन रहे अत्वा बारं बार ना जाना पड़े इसलिए थोड़ा भूजन करना उत्तम है वास्तों में तो कथ एक समय केवल हविश्य पातर खाएं यही ठीक है अत्वा वे दूध फल या घी के आधार पर भी रह सकते हैं विचार शील पुरुष को चाहिए कि जिससे कथा में विग्ण ना पड़े वैसे ही भोजन की विवस्था कर लें हे ब्रहमनों अब कथा श्रवण में निष्ठा रखने वालों के नियम बताता हूं जो ब्रहमा विश्णु और शंकर जी में भेद द्रश्टी रखते हैं भगवती जगदंबिका में जिनकी भगती नहीं होती और जो पाखंडी हिंसक कप्टी ब्रहमन द्रोही और नास्तिक हैं उन्हें श्रीमत देवी भागवत की कथा स रवन के अनाधिकारी हैं व्रति पुरुष ब्रहमचरिका पालन करें जमीन पर सोय सत्य बोले इंद्रियों को काबू में रखे और कथा समाथ होने पर रात में संयम पुर्वक पत्रावली में अर्थात पत्ते के ऊपर भूजन करें बैगन तेल दाल मधु और जला हुआ ब अमक साग ना खाए काम, क्रोध, मद, मोह, दंप और अभिमान को पास ना ने दे ब्रहमन, द्रोही, पतित, संसकार, हीन, चांडाल, यवन, रज्यस्वला, इस्त्री और वेद विहेन मनुष्यों के साथ कथा के वृत में संगलगन पुरुष बात चीत तक ना करें वेद, गउ, ब्रहमन, गुरूर, स्तिरी, राजा, महान, पुरुष, देवता, तथा, देवता के भक्त, इनकी निंदा कान से भी न सुने, जो कथावरती पुरुष्यों ने चाहिए कि सदा नम्र रहें, निश्कपट, व्यवहार करें, पवितरता रखें, दयालू बने, थोड़ पुना संतान ना हुई हो, या फिर जिसके बच्चे मर जाते हो, या गर्भी गिर जाता हो, ये इस्त्रियां श्रीमत देवी भागवत की कथा अवश्य सुने, जो पुरुष बिना परिश्रम ही धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष पाने की इच्छा रखता है, बहयतन पूर्व के समान इसका भी उत्यापन करें, निश्काम पुरुष कथा श्रवन मात्र से ही पवित्र होकर आवागमन से रहित हो जाते हैं, क्योंकि निज जनों को भोग और मोक्ष प्रदान कर देना भगवती जगदंबिका का सुभाव ही है, पुस्तक और कथा वाच्चक की प्रति पूजा करनी चाहिए, वक्ता के दिये वे परसात को भक्ती पुर्वक स्विकार कर ले, जो पुरुष प्रति दिन कुमारी कन्याओं की पूजा करता, उन्हें जिमाता और प्रार्थना करता है, साथ ही सुवासिनी इस्तियों और ब्रहमनों को भी भूजन कराता है, उसकी क भगवन विश्नु का कीर्दन अवश्य ही करना चाहिए, समाप्ति के दिन श्री दुर्गा सत्षती मंत्रों से या फिर देवी भागवत के मूल पाट से अत्वा नर्वान मंत्र से हवन करने का विधान है, या गायत्री मंत्र का उच्चारन करके घी सहित खीर का हवन करना जोकि इस श्रीमत देवी भागवत को गायत्री का स्वरूप ही कहा गया है, वस्त राभूशन और धन से कथा वाच्चक को संतुष्ट करना चाहिए, कथा वाच्चक के प्रसन हो जाने पर संपूर्ण देवताओं की प्रसनिता उपलब्द हो जाती है, भक्ति पुर्वक ब कुमारी कन्याओं को भोजन कराए, उन्हें दक्षना देकर अपने कारे के सिध्धी के लिए उसे प्रार्थना करे, स्वर्ण दूध देने वाली गाये, हाथी घोडे तथा प्रत्वी आदिका भी दान करना चाहिए, इस दान का अक्षय फल होता है, यह श्रीमत देवी भा कर अंत में दुरलब मुक्ति पा जाता है, पुरान की जानकारी रखने वाला दरितर दुर्बल बालक तरुन अत्वा बुढ़ा पुरुष भी नमस्कार कराने का अधिकारी पूझ और सरवदा आदरनी माना जाता है, गुण और जन्म देने वाले जगत में अनेकों किसी को भी प्रणाम ना करें, पुरान की कथा परम पवित्र है, जो इसे उपेक्षा बुद्धी से सुनते हैं, उन्हें फल तो मिलता नहीं बलकि उल्टे दुख और दरितर भोगने पड़ते हैं, पुरान के जानने वाले पुरुष को आसन, पात्र, द्रव्य, फल, वस् अगर कोई पुरुष जिस किसी प्रकार से देवी भागवत की नो आवरतिया सुन चुका हो, या देवी भागवत नो बार सुन चुका हो, उसके फलका कहां तक वर्णन किया जाए, वो तो जीवन मुक्त ही हो जाता है, राजा से शत्रुता हो जाए, हैजा आदी महमारी का प्रकोफ हो या अकाल पढ़ जाए, अत्वा रास्ट विपलव हो, रास्ट में देश में दुख हो, अकाल हो, तो इन सब के भाई की शांती के लिए ये देवी भागवत अवश्य ही सुना चाहिए, है ब्रहमनों, भूत प्रेट सम्बंती बाधा शांत करने, शत्रु से रा पत का अधिकारी हो जाता है, स्वयम भगवती जगदंबिका के श्रीमुक से आधा श्लोक ही निकला, फिर शिश्य परंपरा से उसी का इतना विस्तृत देवी भागवत तयार हो गया, गायत्री से बढ़कर ना कोई धर्मे है ना तपस्या है, ना देवता है और ना ही भज दन करने का अचुख साधन है, श्रीमत देवी भागवत परम पावन पुरान है, ब्रहमनों का ये एक मात्र धन है, नारायन सोरुप धर्मनंदन युधिस्टर ने इसी में धर्म की परियाप्त व्याख्या की है, गायत्री का रहस निवास भूत भगवती के मनिद्वीब का वर्णन और स्वेम भगवती द्वारा हिमाले से कही गई गीता का वर्णन भी इसमें है, जिनके संपोन प्रभाव को महां देवतागर भी नहीं जान पाते उन भगवती जगदंबिका के चरणों में निरंतर प्रणाम है, जिनके चरण कमलों की धूली के प्रभाव से ब्र लाजमान है, ये भवन चिंता मणी आदी रतनों से बना है, अमरित से भरे कूप और दिविवरक्ष उसकी शोभा बढ़ाते हैं, भगवान शंकर के हिर्दय में इस्थान पाने वाली प्रसन वदना भगवती जगदंबिका वहां विराजती है, बड़ भागी पुरुष उ जगत का कल्यान करें, जैमाता दी, अब तक आपने श्रीमत देवी भागवत महतमी सुना, जो कि आँ समाप्त हो गया, अगले अध्याय से आप प्रथम इसकन सुनेंगे, जिसके सभी अध्यायों का कथा में जिस प्रकार वर्णन किया गया है, उससे आप रस्पान करने का प्रयास अवसी ही कीजेगा, क्योंकि बहुत ही भागिशाली होते हैं वो लोग जो नवरात्री के दिनों में या फिर अन्नी दिनों में देवी भागवत पुरान की इन कथाओं का श्रवन या फिर पाठन करते हैं, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा